जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Pankaj Foji Study Group पे। आज हम बात करने वाले हैं, देखिए SSC GD, SSC GD का एग्जाम निरंतर आगे बढ़ता चला जा रहा है, तो बच्चों के दिल में ये डाउट है कि भाई हमारी कट ऑफ क्या रहने वाली है। और ये ज़रूरी भी है क्योंकि जिन बच्चों के एग्ज़ाम हो गए हैं उनको जानना ज़रूरी है कि हमने जितना किया है क्या वो सेफ स्कोर में आते हैं, सेफ जोन में आते हैं, या जो बच्चे एग्ज़ाम देने वाले हैं, जो एग्ज़ाम में अपीयर होने वाले हैं, उनको भी ये पता होना चाहिए कि यार हमें कितना करना चाहिए कि हम सेफ स्कोर में आ जाएँ। तो इस वीडियो में हम यही जानने वाले हैं कि आपका स्टेट वाइज कितना आपका कट ऑफ रहने वाला है, किस स्टेट का कितना रहेगा, किस डिस्ट्रिक्ट का कितना रहेगा, आपके टोटल नंबर ऑफ फॉर्म कितने थे, कितने रिजेक्ट हुए थे, टोटल मैं आपको एनालाइज करके बता दूंगा, जिससे कि आपको जब आप एग्जाम में बैठें तो आपको एक एश्योर्ड होना चाहिए आपको कि भाई मैं 75, 75, 90 या कितने नंबर आप करके आएँ, क्योंकि आपको पता है वन बाई फोर की निगेटिव मार्किंग है। और जब आप एग्जाम में बैठेंगे तो आपको इतना होना चाहिए कि यार इतने तुक्के लगाने हैं, इतना मुझे एग्जाम में करना है कि जिससे कि मैं एग्जाम में सफल हो सकूं, क्योंकि हमारा एटलीस्ट मोटो यही है कि हमें एटलीस्ट सफल होना है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपकी स्टेट वाइज कट ऑफ के बारे में हम बात कर लेते हैं कि आपकी कट ऑफ किस तरह से रहने वाली है, जो एग्जाम अभी तक हुए हैं उस सबको लेते हुए। पहली बात मैं बता दूं आपको, टोटल नंबर ऑफ फॉर्म जो भरे गए थे आपके 78 लैक्स या 78 लाख के लमसम आपके फॉर्म भरे गए थे। SSC GD 2021 की हम बात करें तो उसमें रिजेक्ट कितने हुए थे, तो लमसम 8 लाख के आसपास आपके फॉर्म जो है वो रिजेक्ट हुए थे। रिजेक्ट हुए थे ड्यू टू आपने किस कुछ ने तो आपका जो फोटो था उसके ऊपर डेट नहीं डाली थी, या फीस जमा सबमिट नहीं की थी, या अदर कुछ सर्टेन रीजन थे जिनकी वजह से आपके जो फॉर्म थे वो रिजेक्ट हुए थे। तो लमसम 8 लाख के आसपास आपके फॉर्म रिजेक्ट हुए थे। टोटल नंबर ऑफ फॉर्म कितने थे, 78 लाख। रिमेनिंग कितने बचे, 78 लाख आपके टोटल फॉर्म थे, 8 लाख आपके रिजेक्ट हो गए ड्यू टू सम रीजंस। उसके बाद रिमेनिंग जो फॉर्म आपके बचे थे वो 70 लाख के आसपास आपके फॉर्म बचे थे। उसके बाद अपीयर कितने हुए, क्योंकि ऐसा नहीं है कि यार 100% बंदे जाके एग्जाम हॉल में जाते हैं और एग्जाम देते हैं, ऐसा नहीं है। तो उसमें से अगर हम अपीयर की परसेंटेज निकालें तो 75% के आसपास आपके जो बंदे थे वो जाके बैठ रहे थे एग्जाम में और एग्जाम को कंडक्ट करा रहे थे, एग्जाम में अपीयर हो रहे थे। तो 75% मतलब आपके साढ़े पैंतालीस लाख के आसपास बच्चे हैं जिससे आपको वास्तविक आपका जो कंपटीशन है वो होने वाला है। तो देखिए अभी पहले कितना था उस चीज़ से हमें नहीं घबराना है कि स्टार्टिंग में हमारे 78 लाख थे और घटते घटते अब कितने आ गए, हमारे 45 लाख के आसपास आपकी फाइट है। चलिए आगे देखते हैं। पेपर की हम बात करें, ये तो मैंने आपको मोटा मोटा बता दिया कि भाई अभी तक की सिनेरियो क्या बन रही थी, बच्चे कितने अपीयर हो रहे हैं एग्जाम हॉल में। तो 75 से लेकर चलते चलते आपको मान के चलिए कि पर एग्जाम में आपके पैंसठ परसेंट बच्चे की अपीयरेंस है, बच्चे पैंसठ परसेंट मतलब सौ में से पैंसठ बच्चे आपके अपीयर हो रहे हैं और जो रिमेनिंग बच्चे हैं वो एग्जाम में अपीयर नहीं हो रहे हैं, एग्जाम में नहीं बैठ रहे हैं। अगर मैं बात करूं कि एग्जाम किस तरह का आ रहा है, अभी जितने भी शिफ्ट आपके हुए हैं उनको लेते हुए बात करें तो मैथ की बात करें, आपको पता है कि 25 नंबर का मैथ आपका होता है, उसमें से मैथ देखिए आपका मॉडरेट लेवल का आ रहा है, कैलकुलेटिव मैथ है, टाइम कंज्यूम हो रहा है, तो आपको एक तो मैथ को किस तरह से करना है वो आपको आना चाहिए। और जितने भी बच्चों से मैंने बात की है, जितने भी मैंने व्हाट्सएप ग्रुप पे अपना एक कम्युनिटी पोस्ट डाला था, वहां से जितने भी मैंने पूछा है कि आप कितना करके आ रहे हैं, कितना आप कर पा रहे हैं, तो उसके हिसाब से आप 25 नंबर में से आप 15 से 20 क्वेश्चन बच्चे करके आ रहे हैं अधिकतर। तो अगर उसका लेवल माना जाए तो मॉडरेट लेवल का ये पेपर था मैथ का, क्योंकि टाइम कंज्यूमिंग था, आपको कैलकुलेटिव आना चाहिए था। अगर रीजनिंग की बात करें, 25 में से बच्चे 20 क्वेश्चन और अबव ही करके आ रहे हैं, 20 से 21 22 का क्वेश्चन करके आ रहे हैं, तो ये माना जा सकता है आपकी रीजनिंग जो है वो ईजी आ रही है। हिंदी इंग्लिश की बात करें तो 25 में से बच्चे उसको भी 20 21 22 करके आ रहे हैं और ये भी आपका हिंदी और इंग्लिश का जो पोर्शन है वो ईजी लेवल का आ रहा है। जी के जी एस अनलिमिटेड है, कुछ नहीं कर सकते, लेकिन बच्चे जो है 15-17 क्वेश्चन करके आ रहे हैं, इतने नंबर का वो करके आ रहे हैं, 15 नंबर 17 नंबर तक करके आ रहे हैं, मतलब ये जो है मीडियम मॉडरेट लेवल का आपका जी के जी एस आ रहा है। तो पेपर की हमने बात कर ली है कि आपके किस तरह का ये पेपर यहाँ पे पैटर्न में आ रहा है। अगर मैं बात करूं जो मैंने पोस्ट डाला था और बच्चों से पूछा है और लगातार मैं कांटेक्ट में हूं, जो SSC gd के बच्चे जो एग्जाम दे रहे हैं उनसे की अगर हम बात करें तो देखिए 25% बच्चे ऐसे थे जिनके आ, आ, कितना माने कि अगर ओवरऑल मानूं, क्योंकि मैंने एक डाटा डाला था कि भाई आपके 75 से इतने नंबर के बीच में किस कितनों के बच्चों को आ रहे हैं, तो अगर मैं एवरेज निकालूं तो 25% बच्चे ऐसे थे जिनके छियासठ नंबर आ रहे थे। 25% बच्चे ऐसे थे जिनके छियासठ नंबर आ रहे थे। और <clears throat> अगर आगे चलें, और मैंने पोस्ट डाली थी कि भाई 70 से 80% बच्चों के कितने नंबर आ रहे हैं, जिनके 70 से 80 नंबर आ रहे हैं वो कितने बच्चे थे, तो देखिए 55% बच्चे ऐसे थे जिनके 70 से 80 के बीच में नंबर आ रहे थे। तो मैं एक एवरेज मोटा मोटा मान लेता हूं कि 75-76 नंबर उनके आ रहे होंगे, क्योंकि हमने 70 से 80 माना था तो 76 नंबर मान लेते हैं कि उनके आ रहे होंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर मैंने बात की, दूसरी बात पे मैंने डाला था कि आपके 80 से 90 नंबर किसके आ रहे थे, तो 80 से 90 नंबर वाले और अबव वाले बहुत कम बच्चे थे, उनका जो परसेंट था वो था आपका 12%, 11% इसके आसपास था। तो 80 से 90% 11% के बच्चों के आ रहे थे, और 90 एंड अबव जो 90 से ऊपर जो परसेंटेज बन रही थी वो थे आपके 10-11% के आसपास, वो भी बन के आ रहे थे। तो ये बच्चे वो थे जिनकी हमने परसेंटेज निकाली थी, जो मैंने रेफरेंडम कराया था और जो पूछा था बच्चों से कि भाई आपका किस तरह से सिनेरियो बन रहा था। तो छियासठ परसेंट, छियासठ नंबर जो आ रहे थे 25% बच्चों के आ रहे थे, 75 मार्क्स जो आ रहे थे 55%, मतलब सबसे ज़्यादा जो बच्चे जो फाइट कर रहे हैं वो कितना, पिछहत्तर छिहत्तर परसेंट, छिहत्तर नंबर, मतलब अस्सी से सत्तर से अस्सी परसेंट बच्चों का पूछा था मैंने।
तो अगर लार्ज नंबर पर अगर देखा जाए तो सबसे ज़्यादा जो नंबर टारगेट कर रहे हैं वो छिहत्तर नंबर, पिछहत्तर नंबर, ये यहीं पे घूम रही है। सत्तर से अस्सी नंबर के आसपास में मेरिट घूम रही थी जो मैंने पूछा था बच्चों से। चलिए ये हो गई बात। अगर मैं बात करूं मेरिट के बारे में तो देखिए मेरिट जो बनती है आपकी डिस्ट्रिक्ट वाइज, आपकी स्टेट वाइज और डिस्ट्रिक्ट वाइज अगर देखा जाए तो तीन तरह के डिस्ट्रिक्ट होते हैं, आपको पता है। जनरल डिस्ट्रिक्ट हो गया, बॉर्डर हो गया और एक नक्सलाइट हो गया। तो ये तीन तरह के बॉर्डर हो गए। अगर मैं बात करूं कि जनरल जो बॉर्डर होते हैं उनकी मेरिट सबसे ज़्यादा रहती है। बॉर्डर एरिया की बात करें, जो टच होते हैं बॉर्डर, जैसे दूसरे इंटरनेशनल बॉर्डर से टच होते हैं, वो बॉर्डर आते हैं बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट में। नक्सलाइट जो होते हैं, जहां पर जैसे छत्तीसगढ़ है, सुकमा, जैसे जो नक्सलाइट इफेक्टेड एरिया है उनको हम काउंट करते हैं नक्सल बॉर्डर एरिया में। तो अगर हम बात करें मेरिट की तो सबसे ज़्यादा जो मेरिट जाती है वो जाती है आपकी जनरल बॉर्डर एरिया वालों की, उसके बाद जाती है जनरल डिस्ट्रिक्ट वालों की जाती है, उसके बाद आपकी बॉर्डर एरिया की जाती है, बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट की, उसके बाद नक्सल वालों की। तो अगर हम देखा जाए सबसे ज़्यादा तो सबसे ज़्यादा जाएगी आपकी जनरल वालों की, जनरल डिस्ट्रिक्ट की, और उनकी कितनी मेरिट जाएगी आपकी सत्तर नंबर जाने के चांसेस हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा उन्हीं की जाती है। तो अगर मान लीजिएगा सत्तर नंबर जाती है जनरल की, तो बॉर्डर डिस्ट्रिक्ट की कितनी जाएगी, उनकी जाएगी छियासठ नंबर, और नक्सल वालों की कितनी जाएगी, वहां पर जाएगी तिरसठ नंबर। मेरा कहने का मतलब ये है कि सबसे ज़्यादा जाती है जनरल वालों की जाती है, फिर बॉर्डर वालों की जाती है, फिर जाती है नक्सल वालों की, क्योंकि नक्सल इफेक्टेड रहते हैं, वहां पर इतना सोर्स नहीं रहता पढ़ाई लिखाई का। और सबसे ज़्यादा जो जाती है डिस्ट्रिक्ट वाइज वो आपकी हरियाणा की चली जाएगी, राजस्थान की चली जाएगी, बिहार की चली जाएगी, और आपका इधर चली जाएगी उत्तराखंड की भी अच्छी खासी जाती है, यूपी की चली जाती है। मतलब कुछ स्टेट ऐसे हैं जिनकी मेरिट इस लेवल पे एसएससी में बहुत ज़्यादा आती है जीटी के एग्जाम में। अगर हम कंपेयर करें अरुणाचल प्रदेश या नॉर्थ ईस्ट में नागालैंड, मणिपुर, उधर की मेरिट कम जाती है। अब जो आपका सबसे ज़्यादा जो टॉपिक रहता है, जो आप पूछना चाहते हैं, जिस वीडियो में आप यहाँ तक बने हुए हैं, तो आप जानना चाहते हैं कि भाई मेरिट कितनी रहेगी, किस तरह से रहेगी, तो हम जर्नल एरिया की ले लेते हैं। और मैं यूपी की बात कर रहा हूं, देखिए जर्नल की है और सारे डिस्ट्रिक्ट में लमसम लमसम यही रहेगी, सारे स्टेट में लमसम लमसम यही रहेगी, अलग अलग बॉर्डर आते हैं, लेकिन मैं जनरल बॉर्डर की बात कर रहा हूं। और मैं यूपी या जो बड़े बड़े स्टेट हैं जहां से मेरिट अच्छी जाती है उनकी हम बात कर लेते हैं। ये ओनली फिजिकल के हम बारे में बात करेंगे। जनरल Candidate हैं आप, जनरल Candidate हैं और जनरल बॉर्डर से आते हैं, और आपके मार्क्स जो है पिछहत्तर प्लस आपके मार्क्स होने चाहिए फिजिकल के लिए। देखिए मेरिट अभी पहले जो था और अब में था, ऐसा नहीं कि सौ परसेंट बढ़ जाएगी,
नहीं किसी पे कोई।
मेरिट बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी, उससे मैटर नहीं करता। लेकिन अगर हम देखा जाए जनरल बच्चों के लिए तो पिछहत्तर प्लस आपको मार्क्स लाने ही होंगे जनरल बॉर्डर की। और हरियाणा हो गया, राजस्थान हो गया, बिहार हो गया, उत्तर प्रदेश हो गया, उत्तराखंड हो गया, इन बॉर्डर की, इन, इन डिस्ट्रिक्ट की हम बात कर रहे हैं। तो जनरल के लिए कितना चाहिए, पिछहत्तर प्लस। ईडब्ल्यूएस के लिए कितना चाहिए, सत्तर प्लस आपको मार्क्स आने चाहिए।
ओबीसी के लिए कितना चाहिए, 70 प्लस चाहिए। एससी Candidate के लिए 75, मतलब एससी Candidate के, आ, 65 प्लस आपके मार्क्स चाहिए। एससी Candidate के लिए 65 प्लस मार्क्स चाहिए। एसटी Candidate के लिए 62, 60 से बासठ प्लस आपको मार्क्स चाहिए फिजिकल को अगर क्वालिफाई आपको करना है तो। एक्स सर्विस मैन का सबसे कम रहता है क्योंकि उसमें कोटा होता है और दूसरी तरह की उसमें सर्टन क्राइटेरिया होती है, तो उनकी 50 से इक्यावन बावन के आसपास अगर आप लाते हैं तो आपके चांसेस हैं इस मेरिट को क्वालिफाई करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए। तो ये सब कुछ था मेरा एनालाइज। देखिए, और निगेटिव मार्किंग है, निगेटिव मार्किंग में अगर आपने, आपको पता है 2-4 नंबर का आप कर सकते हैं। अगर आपने 8 क्वेश्चन में भी तुक्का लगाया तो आपके मार्क्स अगर मान लीजिए 8 में से आपने 4 भी ठीक किए हैं तो 1 नंबर कटेगा, 8 में से 4 किए क्योंकि वन बाई फोर की है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि आप तुक्के भी मारें तो ज़्यादा ना मारें कि 100% आपने मार दिया है, उस तरह से मारें। कुछ पे मार सकते हैं जो आपने पढ़े हैं, पढ़े हैं उन पे मार सकते हैं क्योंकि उससे 2-4 नंबर बढ़ने के चांसेस रहते हैं। तो मैंने एक आपको मोटा-मोटा कैलकुलेटिव बता दिया कि भाई ये अभी के, अ, जो सिचुएशन है वो बन रही है, जो बच्चे एग्जाम में जाने वाले हैं, जो बैठने वाले हैं, वो इस चीज़ को फॉलो करके जाइए कि अगर आप जनरल से हैं तो 75 प्लस आपको लाने ही होंगे, ई डब्ल्यू एस से तो 70 प्लस लाने ही होंगे, ओ बी सी हैं तो 70 प्लस लाने ही होंगे, एस सी Candidate है 65 प्लस लाने ही होंगे, एस टी Candidate है 62 प्लस लाने ही होंगे और एक्स सर्विस मैन है 50 से 52 नंबर आपको लाने ही होंगे। तो ये सब कुछ, आ, एक ओवरव्यू था मेरी तरफ से। आप क्या सोचते हैं इस ये वीडियो आपको किस तरह से लगा या आपके कितने मार्क्स आने वाले हैं, आने चाहिए इस फाइनल मेरिट को लेते हुए, कमेंट्स जरूर कीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।